Welcome student, आज हम बात करेंगे राजस्थान में बीएससी नर्सिंग स्कॉलरशिप के बारे में। जी हाँ बिल्कुल स्टूडेंट्स, आप राजस्थान में बीएससी नर्सिंग है वो बहुत ही कम फीस में कर सकते हो या फिर आप बिल्कुल निःशुल्क राजस्थान में बीएससी नर्सिंग कर सकते हो स्टूडेंट्स। तो इस वीडियो को कंप्लीट देखिएगा, चाहे कोई भी किसी भी कैटेगरी से यदि आप बिलोंग करते हो, चाहे आप ओबीसी से बिलोंग करते हो, एससी से बिलोंग करते हो, एसटी या फिर किसी भी कैटेगरी से, एमबीसी अदर कैटेगरी से किसी भी से बिलोंग करते हो तो आपको स्कॉलरशिप मिल सकती है। कैसे मिलेगी पूरी डिटेल आपको इस वीडियो में मिलेगी, कौन सा फॉर्म भरना पड़ेगा, किस प्रकार से आप बीएससी नर्सिंग जो कोर्स है उसके लिए स्कॉलरशिप प्राप्त कर सकते हो। तो सबसे पहले यानी कि बड़ी ताज्जुब की बात यह है कि ये इस स्कॉलरशिप के बारे में काफ़ी सारे स्टूडेंट को पता भी नहीं है और अपनी फीस है वो पूरी जमा कराने जो जो है अपनी फीस किसी भी प्रकार से पूरी जमा करवाते हैं और साथ ही काफ़ी सारे ऐसे स्टूडेंट जो फीस के अभाव में तो अपनी स्टडी भी पूरी नहीं कर पाते हैं। सो उनके लिए यहाँ पर देखिए स्कॉलरशिप एक बहुत ही अच्छी व्यवस्था है। स्कॉलरशिप आप किस प्रकार से प्राप्त कर सकते हो, वीडियो को कंप्लीट देखिए, इस वीडियो में आपको बता दिया जाएगा। तो सबसे पहले जो स्टूडेंट हमारे चैनल पर नए, प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस रखें, क्योंकि आपके हेल्प के लिए वीडियो हम यहां पर डालते रहते हैं। तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस रखें ताकि प्रत्येक हेल्पफुल वीडियो आपके पास पहुंचता रहे। और जो पुराने वाले स्टूडेंट है प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए, क्योंकि काफ़ी सारे ऐसे स्टूडेंट जो वीडियो को कंप्लीट देखें लेकिन चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते। प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, हमें और मोटिवेशन मिलता है और आपके लिए अच्छे अच्छे वीडियो बनाने के लिए। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले आपको पता है राजस्थान में अभी बीएससी नर्सिंग की जो सेकंड राउंड काउंसलिंग है वो शुरू होने वाली है। अभी शुरू हो ही नहीं, सेकंड राउंड शुरू होने वाली है। तो स्टूडेंट काफ़ी सारे ऐसे स्टूडेंट जो सेकंड राउंड में भी कॉलेज में जाएंगे, एडमिशन लेंगे, वो भी हमें स्कॉलरशिप के बारे में पूछ रहे थे। और साथ ही पहले वाले स्टूडेंट भी बहुत सारे हैं हमारे जिन्होंने अभी एडमिशन ले लिया है कॉलेज में फर्स्ट राउंड वालों ने, और काफ़ी सारे स्टूडेंट ने डायरेक्ट एडमिशन लिया है। तो उनको सभी को हम स्कॉलरशिप के बारे में इस वीडियो में बताने जा रहे हैं। वीडियो आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। सबसे पहले स्कॉलरशिप है वो यहाँ पर देखिए किस वेबसाइट पर भरी जाएगी। सबसे पहले आपकी स्कॉलरशिप है social justice and empowerment department, इस विभाग की तरफ से आपको राजस्थान में स्कॉलरशिप का ऑफर जो है दिया जाता है। ये स्कॉलरशिप देखिए, यदि आप नॉर्मल बीएससी करते हो तो भी आपको मिलेगी, यदि आप प्रोफेशनल जैसे बीएससी नर्सिंग वगैरह करते हो तो भी आपको ये स्कॉलरशिप मिलेगी। सो स्टूडेंट काफ़ी सारे को पता नहीं है कैसे मिलेगी, किस प्रकार से। सबसे पहले आपको क्या करना है कि स्कॉलरशिप फॉर्म के भरने के लिए सबसे पहले मैं आपको बता देता हूं कि कौन कौन इस स्कॉलरशिप को फॉर्म को भर सकता है, फिर बाद में बात करेंगे आपको क्या करना है। तो सबसे पहले आपको यानी कि आपको यदि आप किसी भी कैटेगरी से हो तो भी इसे भर सकते हो, चाहे ओबीसी, एमबीसी, ईडब्ल्यूएस किसी भी, लेकिन आपके पास क्या होना चाहिए, सबसे पहले फॉर्म भरने के लिए आपके पास इसका एक एप्लीकेशन फॉर्म फिलअप यानी कि एप्लीकेशन फॉर्म होना चाहिए। एप्लीकेशन फॉर्म में आपकी पूरी डिटेल मांगी जाएगी, जैसे फॉर्म कैसे डाउनलोड करना है आपको चलिए बता ही देते हैं, फिर आपको बताएंगे पूरी डिटेल। सबसे पहले आपको यहाँ पर आना है ऑफिशियल वेबसाइट पर। ऑफिशियल वेबसाइट है social justice and empowerment department.
इस वेबसाइट पर आपको सबसे पहले आना है। इस पर आने के बाद में थोड़ा आपको और नीचे स्क्रॉल करना है। नीचे स्क्रॉल करने के बाद में यहाँ पर देखिए कॉर्नर में आपको जितने भी ऑनलाइन यहाँ पर एप्लीकेशन फॉर्म चल रहे हैं उनकी यहाँ पर जानकारी दी गई है। तो यहाँ पर हम आएंगे स्कॉलरशिप पोर्टल के बारे में, स्कॉलरशिप पोर्टल के बारे में। तो इस पर इस पर स्कॉलरशिप के बारे में पूरी डिटेल दी गई है। नीचे एक और ऑप्शन दे रखा है स्कॉलरशिप एप्लीकेशन स्टेटस। इसमें क्या है कि यदि आपने फॉर्म भर दिया तो आपकी जो है स्कॉलरशिप कब आएगी, कितनी डेट को आएगी, पूरी अपना स्टेटस यहाँ से जान सकते हो। फिलहाल हम स्कॉलरशिप पोर्टल पर क्लिक करते हैं तो यहाँ पर देखिए स्कॉलरशिप के बारे में पूरी डिटेल यहाँ पर दी गई है कि स्कॉलरशिप है वो कब तक भरी जाएगी, किस यानी कि मतलब उसकी लास्ट डेट क्या है, कब तक उसके फॉर्म भरे जाएंगे। तो सबसे पहले मैं आपको यहाँ पर बता देता हूँ कि स्कॉलरशिप फिलहाल यहाँ पर क्लोज हो चुकी है। उसकी यहाँ पर लास्ट डेट थी इकतीस मार्च दो हज़ार बाईस। काफ़ी सारे स्टूडेंट मुझे कमेंट भी कर रहे थे कि सर स्कॉलरशिप की डेट अब कब बढ़ेगी, ये तो क्लोज हो चुकी है। तो स्टूडेंट सबसे पहले मैं आपको आश्वासन दे देता हूं, यदि आपके बीएससी नर्सिंग में पूरे जब एडमिशन पूरे कंप्लीट हो जाएंगे तब इसकी डेट है वो और एक एक महीने और इंक्रीज की जाएगी। तो आपको बिल्कुल भी घबराने की बात नहीं, इसकी डेट इंक्रीज होती रहती है। तो यहाँ पर इसका प्रूफ आप पीछे भी देख सकते हो। देखिए इसकी डेट कितनी बार बढ़ती रहती है, ऐसे जैसे इकतीस दिसंबर हुई थी लास्ट डेट, फिर उसके बाद में इकतीस जनवरी इन लोगों ने लास्ट डेट की थी। और यहाँ पर देखिए यहाँ पर देखिए फिर अंत में यहाँ पर देखिए इकतीस मार्च भी यहाँ पर यहाँ पर देखिए इकतीस मार्च भी इन लोगों ने लास्ट डेट की थी। तो ये इसकी स्कॉलरशिप की जो डेट है वो बढ़ती रहती है स्टूडेंट, आपको कोई घबराने की बात नहीं। इसकी स्कॉलरशिप की डेट बीएससी नर्सिंग जब पूरा कंप्लीट एडमिशन प्रोसेस हो जाएगा दो हज़ार इक्कीस बाईस का, तो आपके लिए भी इसके लिए यहाँ पर एप्लीकेशन फॉर्म की डेट है वो बढ़ाई जाएगी। अब बात करते हैं ये फॉर्म कैसे अप्लाई करते हैं। तो सबसे पहले इसके लिए आपको यहाँ पर ई मित्र पर जाना होगा। स्टूडेंट पूरी ध्यानपूर्वक बात सुनना, यदि आप अपने फीस बचाना चाहते हो या फिर अपनी जो है स्कॉलरशिप प्राप्त करना चाहते हो। सबसे पहले आपको ई मित्र पर जाना है, वहाँ पर एक फॉर्म होगा यहाँ पर, वहाँ पर उसको आप बता देना किस प्रकार से आप किसके लिए बी एस जो है छात्रवृत्ति प्राप्त करना चाहते हो स्कॉलरशिप के लिए। तो वहाँ पर आपको स्कॉलरशिप का फॉर्म लेना है। अब उस फॉर्म में यहाँ पर यानी कि आपकी उस फॉर्म में बेसिक जानकारी आपको भरनी है, या फिर यदि आपको नहीं पता तो ई मित्र वाले से भी पूछ सकते हो। बेसिक जानकारी भरनी है स्टूडेंट उसमें, साथ ही उसमें आपको क्या होगा, एक पासपोर्ट साइज आपकी फोटोकॉपी लगेगी, साथ ही आपके डॉक्यूमेंट्स वगैरह लगेंगे। और वहाँ पर इस वो स्कॉलरशिप का फॉर्म है, वहाँ पर जिस भी कॉलेज में यदि आपने कोई भी कॉलेज मान लो आपको जिस भी कॉलेज में आपने एडमिशन लिया या फिर कोई भी कॉलेज आपको मिली है, और काफ़ी सारे स्टूडेंट सेकंड राउंड वाले हैं, तो आपको घबराने की बात नहीं है। जब आप कॉलेज पूरा एडमिशन प्रोसेस कंप्लीट हो जाएगा तब इसके फॉर्म दोबारा से शुरू होंगे।
तो आपने एडमिशन लिया, वहाँ पर जो प्रिंसिपल जो है अध्यक्ष है वहाँ पर उसके हस्ताक्षर यहाँ पर होंगे स्टूडेंट्स, समझ लेना पूरी जानकारी। तो यहाँ पर इसके हस्ताक्षर होने के बाद में जो भी आपके पास यदि बी पी एल कार्ड है तो वो यहाँ पर अप्लाई होगा, या फिर आपके पास किसी भी कास्ट से हो, श्रमिक डायरी है, किसी भी कास्ट से हो आप, तो भी वो यहाँ पर अप्लाई होगी। और वो भी यहाँ पर अप्लाई होने के बाद में सिंपली आपको ई मित्र पर जमा कराना है और वहाँ पर आवेदन आपके जो है फिलअप कर दिया जाएगा। इस प्रकार से आपकी जो है स्कॉलरशिप यहाँ पर प्राप्त हो जाएगी। अब यहाँ पर बात करते हैं कि किस किस कैटेगरी से यहाँ पर आप स्कॉलरशिप प्राप्त कर सकते हो। तो सबसे पहले आपको देखिए किस किस कैटेगरी से आप कौन कौन स्कॉलरशिप प्राप्त करते हैं इसके बारे में। सबसे पहले आप कोई भी कैटेगरी से हो, चाहे जनरल हो, ओ बी सी हो, M B C, E W S, आप स्कॉलरशिप के लिए आवेदन कर सकते हैं। दूसरी बात, आपके पास यदि आपके पास बी पी एल कार्ड है तो आपको पूरी फीस वापस मिल जाएगी। जी हाँ, चाहे आप गर्ल हो चाहे बॉयज़ हो, यदि आपके पास है तो पूरी फीस रिफंड हो जाएगी। या फिर आपके पास जो है श्रमिक डायरी है तो भी आपके पास जो है फीस रिफंड होने के पूरे पूरे चांस है, चाहे आप किसी भी कैटेगरी से हो। और काफ़ी सारे पूछते रहते हैं कि सर ये क्या गवर्नमेंट कॉलेज के लिए है, ज़रूरी है क्या? जी नहीं, ये यदि आप प्राइवेट कॉलेज में भी हो तो भी आप इस फॉर्म को भर सकते हो और फीस आप, आपके वापस ले सकते हो स्टूडेंट। तो ये बहुत ही बड़ा मौका है, इसे जाने मत दीजिए। और सबसे मेन बात है कि अभी इसके फॉर्म क्लोज है, जैसे ही फॉर्म ओपन होंगे तब आपको मैं वीडियो बनाकर जो है आपको बता दूंगा कि फॉर्म स्टार्ट हो गया, आप फॉर्म भर दो। तो इसके लिए वीडियो आपको कैसे मिलेगा, जब आप अपने चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस रखोगे तभी आपको वीडियो मिल पाएगा। तो स्टूडेंट इससे आप वंचित ना हो तो चैनल को अभी से जो लाल वाला बटन है सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस रखें। जो पुरा जो हमारे पुराने स्टूडेंट है वो भी प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि ऐसे वीडियो आपके लिए लेकर आते रहेंगे। अभी थोड़े सेकेंड राउंड की बात करते हैं। देखिए सेकेंड राउंड काउंसलिंग जब भी स्टार्ट होगी आपको पूरा डिटेल वाइज वीडियो मिल जाएगा और सेकंड राउंड पर वीडियो मैं स्पेशली लेकर आ रहा हूँ स्टूडेंट्स। तो इस वीडियो में फिलहाल इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।